दियम पुलकित खरे आज शेहर छेतर में गुरूरामराई स्कूल में बनाए गए कौरिंटाइन सेंटर का निरिछण करने पहुचे निरिछण के दोरान वहाँ हरकम मच गया इस दोरान वहाँ पर सभी विवस्ताइं चाक चो बंद पाएगी दियम ने बताया कि जिन लोगों का सेंपेल जाज के लिए लखनो भेया जाता है उनको कौरिंटाइन सेंटर में रखा जाता है इस समय यहाँ पर 18 लोग मौझूद हैं जिन में से 5 की जाज रिपोर्ट आ गई है और सभी के रिपोर्ट नेगेटिव आई है तीन लोगों की रिपोर्ट आनी बाकी है जितने लोगों की रिपोर्ट आई है उनको आज किट देकर घर रवाना किया जा रहा है जन्पद में जो कॉरेंटीन सेंटर चल रहे हैं जहां आपसे जिन भी वेक्टियों को लक्षन होते हैं इनके सैंपिल लिये जाते हैं उनको यहां पर रखा जाता है और जब उनके सैंपिल की रिपोर्ट नेगटिव आ जाती है तब ही उनको घरों के लिए किट दे के रवना करा जाता है इसी को देखते हुए है शेहर के इस कॉरेंटीन सेंटर का इंडिक्शन करा गया यहां पर अठारा लोग रुके हुए हैं जिन में से तीन लोगों की अभी रिपोर्ट आना बाकी है शेष्ट की नेगटिव रिपोर्ट आज ही सुबह प्राप्त हुई है इनको को किट दे के छोड़ा जाए और इन तीन लोगों का भी रिपोर्ट आने पर इनके एकसास इनको छोड़ने की कारवरी कर जाएगी यहां की सारी विवस्ता है देखी नहीं खाने पीने की विवस्ता साफ सफाई के लिए डॉक्टर्स की टीम यहां पर भी मौजूद थी इन सबको जाइजा लेने के लिए इनिविक्शन कराएगा है थैंक्स की